नमस्कार प्यारे विद्यार्तियों आज का हमारा विशे होने वाला है पादिपूमे जनन जैसे हम अंगरेजी में रिप्रोड़क्शन प्लांट्स भी बोलते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किसी जीव का अपनी संतान को जनन देना जनन कहलाता है हम सभी एभी जैनते हैं कि अपने समान जीव के साथ ही जनन कर सकते हैं लेकिन हमारे पेड़ पौदे यानी पादप उनका क्या उनमे किस परकार जनन होता है पादिपो में मुख्य रूप से दो परकार से जनन होता है यानी sexual तथा अलेंगिक यानी एसेक्षुल अब इन दोनों में आप पूछेंगे अंतर क्या है बड़ा सीधा सांतर है अलेंगिक और अलेंगिक जनन में मुख्य अंतर यही है कि अलेंगिक जनन में पादप बिना बीज के उत्पन होते हैं तथा लेंगिक जनन में बीजों के इस्तमाज से नए पादक जनन लेते हैं। इस वीडियो में हम मुख्य रूप से अलेंगिक जनन की ही बाते करेंगे तथा इसके भिन भिन प्रकार के रूप देखेंगे। अलेंगिक जरन का जो पहला तरीका हम देखने वाले है वह है काईक प्रवधन जिसे मंग्रेजी में वेजिटेटिफ प्रोपगेशन कहते हैं यह तरीका पादपो में काफी आह हैं तथा आपने अपनी रोजमर्रा के जिंदगी में इसे जरूर देखा होगा उधारन के रूप पे गुलाब की कलम को ही ले लिजिए क्या आप जानते हैं कि अगर गुलाब की कलम को काट कर जमीन में काड़ दिया जाए तो उससे पूरा नया पादय पिजल मिले सकता है यह काईक प्रवधन का ही एक उधारन है तता हैसे बगीचों में काफी इस्तिमाल किया जाता है उसी प्रकार आलू की आँख और आँख से मेरा ताक पर है यह गड़े इन्हें आलू की आँख कहते हैं उसी प्रकार आलू की आँख जो है उसको भी अकर सही परिस्तितिया मि तफिर के पाथपका है भरायो फायटय के पत्तों से नए पादपों को जन्म दिया जाते हैं काईकप्रवधन इसमें भी लगता है उसी प्रकार, प्याज और लहस्न है तो यह मूर रूप से जड़े ही, तो इन जड़ों से भी नए पादपो को काईक प्रवधन के द्वारा ही जन दिया जाता है। तो देखें याँ, काईक प्रवधन कितने भिन भिन रूप से हमें देखने को मिलता है पादपो में। तथा यह जो तरीका है हम अनिश्यों द्वारा अपने च्छवनुसार पादपो को जन्म देने में भी इस्तमाल होता है लेंगेज जिनन का दूसरा तरीका है मुकुलन जिसे में अंग्रेजी में बडिंग भी कहते हैं आप सभी इस नाम के फंगस को जानते हूंगे इसका बेकरी में काफरमाल होता है है इस पी न क्यानकी द्वारा अपनी संतान्य पैदा करता है जैसे कि आप एस वीटीव में देह सकते हैं किस तरह से एक इस्ट कोशिका बाकी इस्ट कोशिकाओं को मुकलन की द्वारा पैदा कर रही है पुर्ण तो यह होता किसे हैं चले देखते एक वहस्ट इस्ट कोशिका जरन के वक्त अपने मुकल को विक्सत करती है जब वो मुकल को सारे तत्व तथा केंद्रा कुछ भाग मि येस्ट काफी जादा संताने पैदा कर सकता है और येस्ट की इतनी तेज जनन करनी की शमता को ही हम बेकरी में यूज़ करते हैं अलेंकिन जनन का जो अगला तरीका हम देखने वाले हैं वो भी कुछ मुकुलिंजे सही है इसे हम खंडन यानी फ्रैग्मेंट टेशिन बोलते हैं शायद आप मेंसे कुछ को पता हो कि स्टार्फेक नामक जो मचली होती है उसका अगर एक फन काटते तो उससे एक पूरी नई स्टार्फेश ही जननम ले देती है परन्तु क्या आपको पता है कि ऐसा ही कुछ पेट बादों में भी हो सकता है एक अलगी जिसका नाम है स्पाइरो गायरा वो भी कुछ इसी तरह से खंडन से अपने नई संतानों को पैदा करती है अलेंकिक चिनन का जो हम आखरी तरीका देखते हैं वाले है वो है बीचाणू निर्माण जिसे अंग्रेजी में स्पोर्ट फर्मीशन की नाम से जाना जाता है शायद आपने देखा हो कि कुछ घासे जैसे की मौस और फर्न अपने अंदर कुछ कंड समीटे बैठी होती है तता फोक मारने पर या जटका दिने पर ये हावा से भी हलकी रूई जेसे कंड हावा में बिखर जाते हैं इतरुदर इन्ही कंड को हम बीजानू कहते हैं अब देखा जाए तो बीजानू भी बीच की इवाती है परंतु काफ़ी सुक्ष में एक बीच की इवाती अगर इन्हें जमीन में गिरा दिया जाए तरह साही परिस्तितिया मिले तो ये एक नए पौधे को जन देती हैं परंतु कि बीजानू इतने हलके होते हैं इसलिए हवा में इधर दर भिखडते रहते हैं इससे इनके अंदर के जीवन के नश्ट होने की संभावना बनी रहती है लेकिन प्रकृति ने भी इन्हें बचाने का तरीका ढूंड ही लिया है इतों चित्र आप देख रहे हैं ये एक बीजानू का चित्र है इसके बाहर की सता पर गौर करिया है बले ही बीजानू काफी हलके होते हैं और हावा के साथ लहराते हैं लेकिन कि जो बाहरी सता होती है ये कठोर तथा मजबूत परते हैं जब तक बीजानू को सही परिस्तितिय ना मिल जाए तब तक यही बाहरी सता उसको उचताब तथा अन्य परिस्तितियों से बचाय रखती हैं अब हम अलेंकिक जनन के सभी तरीकों देख चुके हैं जो कि थे काईग प्रवधन, मुकुलन, खंडन तथा बीजानू निर्माणू उम्मीद है आपने कुछ नया सेखा होगा अगली वीडियो में हम पादुपो में होने वाले लेंकिक जनन यानी सेक्शूल रिप्रोडॉक्शन के बारे में जानेंगे तब तक के लिए धन्यवाद और सीखते रहिए